घी के स्वास्थे वधक लाबों में अपच को ठीक करना, पेट की गैस को दूर करना, चोड़ों के दर्द को ठीक करना, माईक्रेन में असरकारक और कफ में रहा दिलाने जैसे अनेक लाब शामिल हैं। यह एक आयर्वेदिक और भारत में मुक्यता इसे रोजाना के खाने में प्रमुक्ता से काम में लिया जाता है। अधुनिक विज्ञान ने भी वही बात साबित की है, जो आयर्वेदि विज्ञान में कई हजास सालों से बताई जा रही है कि घी स्वास्ती के लिए बहुत लाबकारी है। गी का सेवन करके आप घी के हेल्थ बेनेफिट्स का फायदा उठा सकते हैं। गी अच्छे स्वास्ते का खजाना है और स्वास्ते के इसी खजाने में से गी के कुछ अमूले लाब हम चानते हैं। पेट साफ करने के लिए गी है लाबदायक। पेट साफ करने के लिए एक गिलास करम दूद में एक चमच घी अच्छी तरह मिला लीजे। इस दूद को किसी भी समय करम ही पीना चाहिए। रोजाना ऐसा करने से पेट में जमा मल नर्म होकर बहार निकल जाता है। पेट अच्छी तरह से साफ हो जाता है। फटी एडियों में घरेलू उपचार में है लाबदायक। एक चमच घी में एक बटे 4 चमच नमक अच्छी तरह से मिला लीजे। इसे फटी एडियों पर रोजाना रात को सोते समय लगा लें। रोजाना ऐसे करने से फटी एडिया ठीक हो जाती है। सर्दियों में इसे लगाने पर एडिया नहीं फटती। हथेलियों तल्वों की जलन का घरेलू उपचार कर सकते हैं हम घी से। बहुत से लोगों को हथेलियों और तल्वों में जलन महसूस होती है। इसके लिए हथेलियों तल्वों में घी की बिश करनी चाहिए। ऐसा कुछ दिन तक करते रहने से यह जलन ठीक होती है। खुनी बवासीर का घरेलू उपचार में हैं घी का प्रयोग। आप एक चमच घी लें, इसमें एक चमच पिसे हुए सफेद तिल डाल कर मिला लें। इसे रोजाना दिन में एक बार किसी भी समय खाना चाहिए। इसे पंद्रा से लेकर तीस दिन तक किया जा सकता है। इससे खुनी बवासीर में बहुत फायदा मिलता है। अगर बाल चल्दी सफेद हो गए हैं तो जिर में गी की अच्छी तरह मालिश करनी चाहिए। ऐसे रोजाना लंबे समय तक करने से बालों को निट्रिशन मिलता है। और बाल दीरे-दीरे काले होने लगते हैं। साथ ही यादाश्त भी बड़ी है और सिल्दत भी ठीक होता है। वास्ते के लिए की के ये फायदे आपके लिए और आपकी फार्मरिक ले बहुत काम के हो सकते हैं। यदि आप इन में से किसी भी समस्या से परिशान हैं तो यहां बताए गए गई लोग उप्चारों में से किसी का भी आप वायदा उठा सकते हैं। थैंक्य।